तो रूल नंबर थ्री देखने के बाद जो है रूल नंबर फोर देखते हैं। ये थ्योरम से आपको एज इट इज लर्न करने हैं, ठीक है। इसमें लिए, इसके लिए कोई लॉजिक नहीं है। जैसे अब क्या है, ये अगर फंक्शन है, आपका फंक्शन है u बाई we, दो फंक्शन है और इन दोनों का डिवीजन है, तो क्या करेंगे, देखो ये नीचे वाली जो v है वो सेकंड फंक्शन है और ये आपका u जो है फर्स्ट फंक्शन है। तो यहाँ पे रूल क्या हो गया कि सबसे पहले जो सेकंड फंक्शन है देखो उसको डिफ्रेंशिएशन से बाहर रखा है और फर्स्ट फंक्शन जो कि u है उसका डिफ्रेंशिएशन किया है x के रिस्पेक्ट में, फिर माइनस जिसका डिफ्रेंशिएशन किया है उसको इस बार हम बाहर रखेंगे डिफ्रेंशिएशन साइन से, और जिसको बाहर रखा था उसको इस बार डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो सेकंड फंक्शन को इस बार डिफ्रेंशिएट किया है और फर्स्ट फंक्शन को बाहर रख दिया है और अपॉन टोटल होल जो है सेकंड फंक्शन के स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे, तो मतलब we square से डिवाइड कर दिया। तो ये हो गया रूल नंबर आपका फोर, ठीक है। अब रूल नंबर फाइव देखते हैं। तो रूल नंबर फाइव क्या है, यहाँ पे देख सकते हैं कि एक फंक्शन है जिसमें इस तरह से फंक्शन गिवन है, u है, v है, w है। तो हम क्या करेंगे, u को सेपरेटली डिफ्रेंशिएट करेंगे, v को सेपरेटली डिफ्रेंशिएट करेंगे और w को सेपरेटली डिफ्रेंशिएट करेंगे और सबको साइन के हिसाब से ऐड कर देंगे। अगर प्लस है तो प्लस कर देंगे सबको, अगर माइनस है तो माइनस कर देंगे, और अगर प्लस माइनस है तो साइन के अकॉर्डिंग जो है उनको आपस में डिफ्रेंशिएट करने के बाद ऐड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल देखो दी, दी हुई है कि u v w, तो u का डिफ्रेंशिएशन किया, फिर प्लस माइनस, फिर v का डिफ्रेंशिएशन किया, फिर प्लस माइनस, फिर जो है w का डिफ्रेंशिएशन कर दिया x के रिस्पेक्ट में। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, इनको सेपरेटली डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं सारे फंक्शन को। और सिक्स क्या हो गया, तो सिक्स देखो यहाँ पे क्या है, इसकी जरूरत बार बार पड़ती है कि दो फंक्शन का यहाँ पे प्रोडक्ट है, और जब प्रोडक्ट है u और v तो इस u और ये v हो गया। तो हमने यहाँ पे क्या किया, सबसे पहले फर्स्ट फंक्शन को डिफ्रेंशिएशन से बाहर रखा, ठीक है, और सेकंड फंक्शन को डिफ्रेंशिएट कर दिया जो कि v है, तो dv अपॉन dx हो गई और u बाहर हो गई, ठीक है। अब जिसको डिफ्रेंशिएट किया मतलब v को डिफ्रेंशिएट किया तो इस बार ये v बाहर चली जाएगी डिफ्रेंशिएशन से, और जिसको बाहर रखा था उसको इस बार क्या कर देंगे, डिफ्रेंशिएट कर देंगे। बस इन दोनों में डिफरेंस ये है कि यहाँ पे जो है डिवीजन वाले में यहाँ पे माइनस होती है और यहाँ पे क्या होती है, प्लस होती है। और दूसरी बात, डिवीजन वाले में नीचे सेकेंड फंक्शन के स्क्वायर से डिवाइड करते हैं और यहाँ पे एज सच ऐसी कोई थ्योरम में कोई पार्ट नहीं है कि डिवीजन करने का कोई रोल नहीं है यहाँ पे, तो ये ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से थ्योरम देखने के बाद अब हम देखते हैं, इस पर लेते हैं कुछ बेस्ट क्वेश्चंस जो थ्योरम को जस्टिफाई करेंगे, कैसे इनको अप्लाई कर सकते हैं क्वेश्चन के फॉर्म में। क्योंकि एक्चुअली में हमें क्या है, हमें कहीं क्वेश्चंस नहीं होंगे कि डिफ्रेंशिएशन के क्वेश्चन एग्जाम में दिए जाएंगे, neet में पूछे जाएंगे। हमें डिफ्रेंशिएशन को जो है फिजिक्स में जहाँ पे डिफ्रेंशिएट होगी वैल्यू उसको सही से डिफ्रेंशिएट करने आना चाहिए और फंक्शन को सही से यूज़ करने आना चाहिए। जैसे कि कुछ क्वेश्चन हमने लिए हैं यहाँ पे। अब y की फंक्शन गिवन है यहाँ पे, ठीक है, और y फंक्शन जो है आपको क्या करना है, इसको डिफ्रेंशिएट करना है। तो सबसे पहले तो Theorem of Differentiation के बाद लाइक आपको ये ध्यान रखना है कि y एक फंक्शन है, that is y equals to function given है आपको sin x plus e to the power x given है। तो कुछ इंफॉर्मेशन मैं बताऊंगा, एडिशनल इंफॉर्मेशन जिसको हम ध्यान रखेंगे, ठीक है। जैसे sin थीटा या sin x को अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूं x के रिस्पेक्ट में तो ये आ जाएगी cos x, ये आपको लर्न करना है। अगर cos x को डिफ्रेंशिएट करें x के रिस्पेक्ट में तो ये आ जाएगी माइनस साइन x। अगर x के रिस्पेक्ट में log x को डिफ्रेंशिएट करें तो ये आ जाएगी वन बाई एक्स। और अगर कोई एक्सपोनेंशियल फंक्शन है e की पावर x और इसको अगर डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं x के रिस्पेक्ट में तो इसकी डिफ्रेंशिएशन जो है वही हो जाती है, मतलब e to power x ही हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये आपको लर्न करने हैं। अब जो है आगे बात करते हैं, और अगर एक और मैं एडिशनल लिख दे रहा हूं, अगर tan x को डिफ्रेंशिएट करेंगे x के रिस्पेक्ट में तो इसकी फंक्शन आती है, डिफ्रेंशिएशन आती है sec square x। ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि वैसे भी एनटीए ने जो अपना नया सिलेबस अपडेट किया है उसमें ये बात लिखी गई है कि elementary knowledge of differentiation and integration चाहिए, ठीक है। तो हमें बस क्या करना है कि फंक्शन अगर डिफ्रेंशिएशन गिवन हो तो डिफ्रेंशिएशन सही से यूज़ करने आना चाहिए, ठीक है। उस पर बेस बहुत डिटेल में कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस जो है नहीं पूछे जाएंगे क्योंकि ये एक्चुअली में पार्ट जो है मैथ्स की है, ठीक है। जैसे मान लो हमने ले लिया एक पहला फंक्शन ले लिया कि sine x plus e to the power x है, इसको डिफ्रेंशिएट करना है एक्स के रिस्पेक्ट में। तो अभी हम लोगों ने रूल ये पढ़ा कि दो अगर फंक्शन हो तो दोनों को सेपरेटली डिफ्रेंशिएट करते हैं। लाइक साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन कितना हो जाएगा, तो देख सकते हैं साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन कितना होता है कॉस एक्स, तो यहाँ लिख दिया हमने ये हो जाएगा आपका कॉस एक्स और इसकी डिफ्रेंशिएशन वही हो जाएगी, e की पावर x के डिफ्रेंशिएशन वही हो जाएगी और फिर x के डिफ्रेंशिएशन जो हो जाएगी कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। तो एक्चुअली में यह हो जाएगा आपका आंसर। तो यहाँ पे देखिए आंसर भी दिया, दिया हुआ है कि कॉस एक्स, पहले वाले का आंसर देखिए क्या किया हुआ, cos x plus e to the power x हो जाएगा, ठीक है। दो फंक्शन थे, दोनों को सेपरेटली हमने डिफ्रेंशिएट कर दिया। सेकंड क्या है, तो सेकंड आपका है फंक्शन जो है, इस तरह से हम सारे फंक्शन को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे लाइक y इक्वल्स टू है आपका three x square plus log x plus four e to the power x और साथ में है फाइव। तो यहाँ पे चार फंक्शन गिवन है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले इनको सॉल्व करते हैं। तो देखो ये क्या बताया था हमने कि अगर रियल नंबर है तो रियल नंबर को आगे कोएफिशिएंट के रूप में लाएंगे तो ये आपका हो जाएगा सिक्स और उससे हम माइनस करते हैं वन। लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन बाई एक्स और four e to the power x, तो four e to the power x का कितना हो जाएगा, वही हो जाएगा। बताया था कि फोर कांस्टेंट है बाहर आ जाएगी और e की पावर x का डिफरेंशिएशन इतना ही होगा और फिर x का डिफरेंशिएशन x के रिस्पेक्ट में वन होगा तो कोई मतलब नहीं होगा, यहाँ पे प्लस वन इंटू वन कर भी सकते हैं। और फाइव कांस्टेंट है तो इसके डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो ये d y by d x की वैल्यू आ जाएगी, जो कि यहाँ से हम जस्टिफाई कर सकते हैं कि आपकी जो वैल्यू आ जाएगी वो इतनी आ जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, बस हमें जो है एग्जैक्टली जो है रूल को फॉलो करना है, ठीक है ना, रूल को सही से फॉलो करना है। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, यहाँ पे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है e to the power x into tan x. तो ये फंक्शन है आपका y equals to e to the power x, और यहाँ क्लियरली देख सकते हैं कि ये दो फंक्शन जो हैं ये कैसे हैं, तो ये है आपके प्रोडक्ट के फॉर्म में है, दोनों का मल्टीप्लिकेशन हो रहा है। तो सबसे पहले रूल क्या हमने बताया था कि इसका जो dy by D x होगा वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगी फर्स्ट फंक्शन को बाहर रखा हमने और दूसरे फंक्शन का अगर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो tan x के डिफ्रेंशिएशन कितनी होती है, सेक स्क्वायर x होती है। तो ये कर दिया डिफ्रेंशिएट, प्लस अब जिसको डिफ्रेंशिएट किया था, मान लो इसको डिफ्रेंशिएट किया था तो इसको हम डिफ्रेंशिएशन से बाहर रखेंगे और सेकेंड फंक्शन जो कि e to the power x की डिफ्रेंशिएशन यही होती है, तो ये हो जाएगा आपका आंसर। मतलब e to the power x common भी ले सकते हैं और sec square x plus tan x हो जाएगी, तो e to the power x को कॉमन ले लिया और sec square x plus tan x जो है यहाँ पे ये इसकी आंसर हो जाएगा। मतलब यहाँ पे क्या करना है, स्ट्रिक्टली जो है रूल को फॉलो करना है और आसानी से हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं सारे फंक्शन का। जैसे मान लो अब ये डिवीजन वाला रूल है तो इसको डिवीजन वाला रूल फॉलो करके हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। अब ये आपका फंक्शन है, लाइक y की फंक्शन गिवन है a x square plus b x plus c. अब इसको डिफ्रेंशिएट करना है तो a और b क्या है और c क्या है, कांस्टेंट है। तो कांस्टेंट अगर एलोन होती है तो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन कितनी होती है, जीरो। और इसको dy by d x solve करना है तो क्या हो जाएगी, ये पावर आगे आ जाएगी तो ये हो जाएगी टू ए एक्स और बी एक्स की डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगी, x की पावर वन है यहाँ पे एक्चुअली, तो वन आगे लेकर आएंगे और वन माइनस वन करेंगे तो x की पावर जीरो हो जाएगी जिसकी वैल्यू वन होगी, तो एक्चुअली में ये b बचेगी यहाँ पे। तो ये आपका आ गया dy by D x की वैल्यू सॉल्व हो गई, जिसकी वैल्यू डिफ्रेंशिएट होने के बाद इतनी आनी चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, सारे फंक्शन को इस तरह से थ्योरम को फॉलो करते हुए डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। क्लियर है? आगे देखते हैं, यहाँ पे कुछ और फंक्शन लेते हैं। लाइक आपका हो गया x की पावर माइनस थ्री है, तो x की पावर माइनस थ्री अगर इसको डिफ्रेंशिएट करें तो ये आपका y है और y equals to basically x की पावर माइनस थ्री। तो जो हमने बताया उसको फॉलो करें। अगर इसको x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है तो पावर को आगे लेकर आएं और पावर से क्या कर देना है, माइनस वन कर देना है। तो this will come out to be minus three into x की पावर माइनस फोर, जिसको हम ये भी लिख सकते हैं, इसको नीचे लेकर आएंगे तो पावर पॉजिटिव हो जाएगी, तो ये dy by D x की वैल्यू हो जाएगी जो कि होनी चाहिए, तो ये आ जाएगी वैल्यू। आप यहाँ से क्रॉस चेक भी कर सकते हो। तो इन सारे पार्ट्स को आप सॉल्व कर सकते हैं खुद जो है, एंड आंसर is given, बस रूल को सही से फॉलो करना है। इसके अलावा जो है एक और चीज़, इसकी फिजिक्स में जो है, जैसे मान लो हमें क्या है पता है कि डिस्प्लेसमेंट जो है x से रिप्रेजेंट की जाती है, अब वेलोसिटी जो है v से, अब हमें पता है कि डिस्प्लेसमेंट का डिफरेंशिएशन जब हम करते हैं टाइम के रिस्पेक्ट में तो आती है वेलोसिटी, ठीक है, समझेंगे इस यहाँ पे मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। अब x जो फंक्शन है वो गिवन है two t square plus three t plus four, ये डिस्प्लेसमेंट की फंक्शन गिवन है। अब हमें निकालना है velocity at t equals to zero, तो डिस्प्लेसमेंट की फंक्शन से वेलोसिटी कैसे आएगी, टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो टाइम के रिस्पेक्ट में इसको डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। तो इसको लिखेंगे कैसे, differentiation of x with respect to time, तो ये हो जाएगी d by d t of x, तो x कितना है, तो ये हो जाएगा आपका d by d t of x, और x is two t square plus three t plus four. अब इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो पता है कि सेपरेटली डिफ्रेंशिएट करेंगे तो टू टी स्क्वायर की डिफ्रेंशिएशन कितनी हो जाएगी, टू आगे आ जाएगी, तो ये हो जाएगा आपका four t, two minus one is one और three t is plus three और दिस इज कांस्टेंट, तो इसकी हो जाएगी वैल्यू जीरो हो जाएगी। अब वेलोसिटी की देखो ये फंक्शन आ गई है फोर टी प्लस थ्री। अब हमें चाहिए था कि at t equals to zero what is the velocity, तो यहाँ पे टी को जैसे ही जीरो रखेंगे तो ये पार्ट तो जीरो हो जाएगी, बचेगी क्या थ्री। तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि velocity at time t equals to zero, जिसको मैं we not लिख रहा हूँ, वो आ जाएगी थ्री मीटर पर सेकेंड, ये आ गई, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, डिफ्रेंशिएशन को जो है यूज कर सकते हैं। लेकिन एक और चीज़ है यहाँ पे, इधर देखें, जैसे मैं क्या बोल रहा हूँ कि अगर, अगर हमें फंक्शन जो है वो इस फॉर्म में नहीं गिवन है, लाइक सेम क्वेश्चन को हम ऐसे सॉल्व कर रहे हैं, ये हो गया होगा नोट, ठीक है। तो लाइक डिस्प्लेसमेंट की फंक्शन गिवन है x इक्वल्स टू आपका जो है x इक्वल्स टू ये गिवन है, तो आपका क्या गिवन है, तो इधर देखें ध्यान से, ये आपका गिवन है two y square plus three z three y plus seven, ठीक है, ये फंक्शन गिवन है डिस्प्लेसमेंट की। अब हमें क्या करना है, इसको इसकी वेलोसिटी निकालनी है, डिस्प्लेसमेंट से हमें वेलोसिटी निकालनी है। तो वेलोसिटी फिर से वही question, displacement velocity at y equals to suppose three, कुछ भी गिवन है। तो अब मुझे पता है कि डिस्प्लेसमेंट को जब मैं टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करूंगा तब वेलोसिटी आएगी, और ये जो फंक्शन है वो y के फॉर्म में गिवन है, तो इस फंक्शन को अगर y के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तब जाके हमें रूल्स पता है, क्योंकि फंक्शन जितने भी देख रहे होगे सब x के फॉर्म में गिवन है और हम x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे थे। तो और यहाँ पे फंक्शन जो है y के फॉर्म में गिवन है और हमें डिफ्रेंशिएशन किसके रिस्पेक्ट में करना है, t के रिस्पेक्ट में। तो यहाँ पे ये चीज़ को ध्यान रखने की जरूरत है, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चंस पूछे गए हैं फिजिक्स में। तो क्या करेंगे यहाँ पे, सबसे पहले d by d t of y, और y की वैल्यू कितनी है, तो आपकी y की वैल्यू है लिख देते हैं, तो ये हो जाएगी Two y square plus three y plus seven, ये हो गई फंक्शन। अब ऐसा नहीं कि डिफ्रेंशिएट करना शुरू कर देंगे कि हो जाएगी फोर वाई प्लस थ्री हो जाएगी और इसका डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाएगी। पहले जिसके रिस्पेक्ट में कर रहे हैं वो टी है और फंक्शन वाई के फॉर्म में गिवन है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा कि यहाँ पे इस चीज़ को फॉलो करना होगा कि पहले मुझे मान लो dy से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, dy से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, और इसको मैं रीएडजस्ट करके ये लिख सकता हूं अब d by d y of क्या है आपका, तो two y square plus three y plus seven. और देखो dy इसका ना ये वाला dy यहाँ आ गया, तो साथ में ये dt कहाँ चल जाएगी यहाँ पे, तो ये लिखा जाएगा dy upon D T, ठीक है। अब जो है हमें इसका, इसका थ्योरम पता है कि फंक्शन जिस फॉर्म में है उसी के अगर रिस्पेक्ट में अगर डिफ्रेंशिएट करना है तब आसानी से फिर जो रूल है उसको हम फॉलो कर सकते हैं। और ये रूल क्या होती है, तो अब फॉलो करें, क्या हो जाएगी ये फोर वाई प्लस थ्री और इसकी क्या हो जाएगी जीरो, और साथ में इसके साथ साथ क्या हो जाएगी dy upon D T की वैल्यू, ये भी मल्टीप्लाई होगी, ये एक्चुअली में वेलोसिटी आएगी। क्लियर? तो इस तरह से ध्यान रखना कि अगर फंक्शन जिस फॉर्म में है अगर उसके रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन नहीं हो पा रहा है तो सबसे पहले क्या करेंगे, उसको ऊपर नीचे उस फंक्शन से मल्टीप्लाई करेंगे, रीएडजस्ट करेंगे, फिर रूल को फॉलो करेंगे, और जो साथ में जो चीज़ मल्टीप्लाई हो रही है उसको एज इट इज वैसे ही रखेंगे। इसकी फंक्शन जो है क्वेश्चन में कहीं ना कहीं गिवन होगी, इसको सॉल्व करने का तरीका गिवन होगा, ठीक है। तो ये इस तरह से हम डिफ्रेंशिएशन का यूज कर सकते हैं फिजिक्स में। वेलोसिटी निकालनी हो, एक्सेलरेशन निकालनी हो, जैसे मान लो हमें क्या करना है डिफ्रेंशिएशन का।